अनुभव कहता है कि यदि मेहनत आदत बन जाए ना तो कामयाबी जो है, सक्सेस जो है वो मुकद्दर बन जाता है। बिल्कुल सही बात है और सही बोल रहे, मेरा भी अनुभव यही बोलता है, अगर मेहनत का आदत अगर आपको लग गया तो विश्वास मानो जिंदगी के किसी भी मोड़ पर आप अपने आप को गिरा हुआ नहीं पाओगे। सच्चाई है बहुत कड़वा जिंदगी का, ठीक है। और याद रखना, अगर मेहनत का आदत बन गया ना तो एक फायदा और है कि परिवार आपका कभी कमजोर नहीं पड़ेगा। ये आदत आप बनाइएगा अपने लाइफ में। क्लास को स्टार्ट करूंगा इसी कोट्स के साथ और बोलूंगा जो भी चैनल के ऊपर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा ताकि हर एक क्लास का अपडेट आपको मिलता रहे, ठीक है। और किसी भी एग्जाम का जो मॉक टेस्ट है आप सभी success key98 dot net पर जाकर दे सकते हैं, या फिर हमारे एप्लीकेशन success key98 को डाउनलोड करने के बाद भी एप्लीकेशन के ऊपर भी दे सकते हैं। आपको हर एक टेस्ट हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में मिलेगा और किसी भी एग्जाम का कम से कम 20-25 सेट आपको दिया जाएगा। 349 वाला पैकेज अगर बाई करते हैं तो एक साल के वैलिडिटी के साथ एक साल तक जो जो एग्जाम आएगा हर एग्जाम का टेस्ट आपको दिया जाएगा हमारे एप्लीकेशन के ऊपर, जो है success key98. और आज कवर करने वाले हैं हम सभी 18 जनवरी के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। हालांकि आज शनिवार है तो आज तो क्लास शनिवार संडे ऑफ रहता है, लेकिन शनिवार को आपको एक या दो वीडियो पक्का मिलने वाला है कुछ एक्स्ट्रा, ठीक है। सो देखते हैं आज का पहला जो क्वेश्चन है वो हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। और आज का जो पहला क्वेश्चन है वह यह है, आंध्र प्रदेश सरकार ने राज्य में जीरो बजट प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए किस बैंक के साथ समझौता किया है, ये आपको बताना है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला। आंध्र प्रदेश राज्य सरकार ने जीरो बजट, शून्य बजट प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए किस बैंक के साथ जो है वो समझौता किया है, तो वो बैंक है आपका KFW, ऑप्शन नंबर आपका सी। और ये बैंक कहां का है, तो यह जो बैंक है वह बैंक है आपका कहां का, जर्मनी का। जर्मनी का बैंक है ये वाला। तो आज का आपका पहला प्रश्न यही निकल कर आता है कि जर्मनी के राजधानी क्या है, जर्मनी का मुद्रा क्या है और जर्मनी के जर्मनी के राष्ट्रपति का नाम क्या है। यह तीन चीज आपको जर्मनी के बारे में कमेंट कर कर बताना है, ठीक है। क्योंकि जिस बैंक के साथ आंध्र प्रदेश राज्य सरकार का डील साइन हुआ है वो बैंक कौन सा है? के एफ डब्ल्यू। और आंध्र प्रदेश का कैपिटल क्या है? तो वो है आपका हैदराबाद। वहां के राज्यपाल कौन है? विश्वभूषण हरिश्चंद्र। और सीएम कौन है? वाई एस जगनमोहन आपका रेड्डी, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस वर्ष तक भारतीय Railway ने उपयोग करने के लिए हजार मेगावाट सौर ऊर्जा के स्रोत की योजना बनाई है? किस वर्ष तक? तो वो वर्ष है आपका 2021 से 2022 तक, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका बी। अगला प्रश्न हमारे सामने है कि 2019 में शक्तिशाली पासपोर्ट की सूची में कौन सा देश जो है वो टॉप पर रहा है? और कल रात को साढ़े ग्यारह बजे वाले क्लास में मैंने आपको ये क्वेश्चन पूरे डिटेल में समझाया भी था और मैंने आपको बताया था जो टॉप पर कंट्री है वो है आपका जापान, ठीक है। जो सबसे पावरफुल पासवर्ड किस देश का है तो वो है जापान का, ठीक है। इंडिया का रैंक क्या है? 2000। यहां पर एक चीज आप करेक्ट कर लीजिएगा, इंडिया का जो रैंक है वो कितना है? वह चौरासी है, ठीक है। यहां पर 2019 में भी जापान था और 2020 में भी जापान है। आप एक बात याद रखना कि 2020 में जो इंडिया का रैंक है वो चौरासी है, ठीक है, याद रखिएगा। और जापान का कैपिटल क्या है? टोक्यो। मुद्रा जापानी सीएन। और राष्ट्रपति कौन है? तो वो है आपके शिंजो एबे, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस मंडल यानी किस डिवीजन को दक्षिण मध्य Railway में पहला सौर खंड घोषित किया गया है? वो कौन सा डिवीजन है? साउथ सेंट्रल Railway का। और वो डिवीजन का नाम है आपका गुंटकल डिवीजन, ऑप्शन नंबर आपका डी, ठीक है ना। और एक बात, आ, सभी को पता है Railway मिनिस्टर कौन है? पीयूष गोयल। लेकिन चेयरमैन कौन है Railway बोर्ड का? तो ये भी आपको याद रखना पड़ेगा। चेयरमैन जो है वो Railway बोर्ड का, उनका नाम क्या है? विनोद कुमार यादव, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस राज्य में वार्षिक माधवपुर मेले का आयोजन किया गया है? किस राज्य में वार्षिक माधवपुर मेले का जो है वो आयोजन किया गया है? तो वो राज्य है आपका गुजरात, ऑप्शन नंबर आपका सी। और गुजरात के सीएम कौन है? विजय रूपानी। वहां के राज्यपाल कौन है? आचार्य देवव्रत। और राजधानी क्या है? तो वो है आपका गांधीनगर, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, कश्मीर को पूरे भारतवर्ष से जोड़ा जाएगा रेल के द्वारा, कब तक आपको यह बताना है। कश्मीर को कब तक रेलवे के द्वारा, रेलवे के यानी माध्यम से शेष यानी बचे हुए पूरे भारत को जोड़ा जाएगा? तो दिसंबर 2021 तक यह टारगेट रखा गया है कि कश्मीर को पूरे भारत को रेल से जोड़ा जाएगा, ठीक है। और एक बात, कश्मीर के उपराज्यपाल का नाम क्या है यह भी आपको बताना है। तो वहां के उपराज्यपाल का नाम है आपका गिरीश चंद्र मुर्मू, ठीक है ना। और लद्दाख के कौन है? तो लद्दाख के राधा कृष्णा माथुर, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, वर्ल्ड बैंक ने भारत में विकास के विश्व बैंक की अनुमानित दर क्या है? 2019 और 20 के लिए भारत में विकास की, विकास यानी यहां ग्रोथ की बात कर रहा है, ग्रोथ की विश्व बैंक की अनुमानित दर क्या है? तो वो है आपका 5%, ऑप्शन नंबर डी। और आज का आपका दूसरा प्रश्न ये है कि वर्ल्ड बैंक के अध्यक्ष का नाम क्या है, यानी वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट का नाम क्या है, ये आपको कमेंट कर कर कमेंट बॉक्स में बताना है। ये आपका आज का दूसरा प्रश्न है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, सरकार ने बीमा और पेंशन कंपनियों में 49% से कितने प्रतिशत तक विदेशी निवेश को आसान बनाने का प्रस्ताव दिया है, ये आपको बताना है। यानी बोल सकते हो फॉरेन इन्वेस्टमेंट की बात कर रहा है। सरकार ने बीमा और पेंशन कंपनियों में 49% से कितने प्रतिशत तक विदेशी निवेश को आसान बनाने का प्रस्ताव दिया है, तो वो है आपका 74%, ऑप्शन नंबर आपका ई नहीं, यहां पर डी होगा, ठीक है ना। अगला प्रश्न हमारे सामने है, निम्नलिखित में से किसने आईआरसीटीसी यानी रेलवे के साथ ऑनलाइन बुकिंग सेवाओं को बढ़ावा देने के लिए करार किया है? यानी अब आईआरसीटीसी और अभी बस, ऑप्शन नंबर डी, यह दोनों जो मिलकर है यह ऑनलाइन बुकिंग सर्विस जितने भी सेवा है उनको बढ़ावा देंगे, यानी ऑनलाइन बुकिंग सर्विस को प्रमोट करेंगे ये दोनों मिलकर, आईआरसीटीसी और अभी बस, ठीक है ना। अगला प्रश्न हमारे सामने है, शून्य बजट प्राकृतिक खेती के विस्तार के लिए आम, अच्छा ये क्वेश्चन मैंने पहले करवा दिया है ना, पहले पहला क्वेश्चन आज का था। अच्छा यहां पर बजट पूछा है, तो बजट जो है वो है आपका 711 करोड़ रुपए, यानी ऑप्शन नंबर डी, ठीक है ना। चलो अगला प्रश्न हमारे सामने, हुडको, हुडको के सीएमडी किसे नियुक्त किया गया है, ये आपको बताना है।
हुडको के सीएमडी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो उनका नाम क्या है? एम नागराज। ऑप्शन नंबर आपका B is the right answer. M Nagaraj को हुडको का सीएमडी नियुक्त किया गया है। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, मुप्पा वारापू वेंकैया नायडू राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए किसे चुना गया है, यह आपको बताना है। मुप्पा वारापू वेंकैया नायडू नेशनल अवार्ड के लिए किसे चुना गया है, उस व्यक्ति का नाम बताना है। और ये अवार्ड दिया जाएगा आपका डॉक्टर स्वामीनाथन, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका डी जो है वो हमारा बिल्कुल सही आंसर है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, फ्रांस के गुआना में कोरो अंतरिक्ष केंद्र से भारत किस उपग्रह का प्रक्षेपण करेगा? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इंडिया लॉन्च करने जा रहा है कौन सा सैटेलाइट, कहां से? तो कोरो स्पेस सेंटर जो फ्रांस का है, गुयाना से, और वो सैटेलाइट का नाम है आपका जी सेट थर्टी, ऑप्शन नंबर आपका सी। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी जो है वो हमारा बिल्कुल सही उत्तर है। तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट करंट अफेयर कब का? 18 जनवरी का, और इसका पूरा का पूरा PDF आपको success key98 डॉट इन पर मिल जाएगा और टेलीग्राम पर शेयर कर दिया गया है, तो वहां से भी आप सभी डाउनलोड कर सकते हैं। सो मेरे जितने भी भाई बहन देख रहे हैं उनको हैव अ ग्रेट सैटरडे, आपका दिन बहुत अच्छा हो और अपने साथ साथ अपने मम्मी और पापा का भी ख्याल रखिएगा। और एक बात, दो दिन का जो करंट अफेयर था जुलाई का, वो भी आज आपको दोपहर में अपडेट कर दिया जाएगा, ठीक है ना। चलिए।